नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नया वीडियो में। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं pointsology. तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं how much powerful is our Indian passport. Indian passport कितना पावरफुल है, कुछ फैक्ट्स देखेंगे, कुछ details देखेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा। तो इस वीडियो को दोस्तों आप एंड तक देखते रहिए, बहुत छोटा सा वीडियो और बहुत नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है। तो पहला पॉइंट हम लोग देख लेते हैं दोस्तों, first passport was issued in 1920। 1920 में पहला पासपोर्ट इशू हुआ था और वो भी ब्रिटिश इंडियन को इशू हुआ था या फिर ब्रिटेन पीपल को जो रहते थे ब्रिटेन में उन लोगों को इशू किया गया था। तो ये कुछ दिखने में ऐसा होता है, लेकिन अभी का जो पासपोर्ट है वो चेंज हो गया है। 1958 के बाद से जो थोड़ा कलर है उस पर जो स्टैम्प लगता है वो थोड़ा चेंज हो गया है, वो मैं आपको दिखा दूंगा बाद में। और तो उन लोग को इशू किया जाता है, लेकिन अभी जो है अभी सबको इशू किया जाता है। तो अब कितने टाइप्स के पासपोर्ट होते हैं? तो पहला टाइप का होता है वो ऑर्डिनरी पासपोर्ट होता है, जिसे हम लोग टाइप पी कहते हैं, और ये ब्लू कलर का होता है। आपका अगर आपके पास पासपोर्ट है तो आपने देखा होगा, तो ऐसा होता है। और सेकंड देख लेते हैं, ये ऑफिशियल पासपोर्ट होता है जो टाइप एस होता है और ये वाइट कलर की होती है। ये ऑफिशियल्स को ही दिया जाता है, स्पेशल रिक्वेस्ट पे दिया जाता है, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं या फिर प्राइवेट ऑफिसर्स के बहुत हाई ऑफिसर्स को दिया जाता है, लेकिन ऑन रिक्वेस्ट। और थर्ड हो गया डिप्लोमेट पासपोर्ट जो टाइप डी है और ये मरून कलर का होता होगा। और ये जो डिप्लोमेट पासपोर्ट है ये उन्हीं लोग को दिया जाता है जो एज एम्बेसडर काम करते हैं, ऑफिसर तो गवर्नमेंट के लिए है। और जो बेसिकली आप देखोगे फॉरेन सर्विस ऑफिसर होते हैं उन लोगों को सबसे ज़्यादा ये पासपोर्ट दिया जाता है। और ऑर्डिनरी पासपोर्ट तो आपको पता ही है, हम लोग की तरह ऑर्डिनरी पीपल उन लोग को दिया जाता है जो टूरिस्ट के लिए जा रहे हैं, टूरिस्ट वीज़ा पे जा रहे हैं, स्कूल पढ़ाई ऑफिस के काम से जा रहे हैं या फिर ऐसे घूमने जा रहे हैं, तो उन लोगों को दिया जाता है। अब देख लेते हैं दोस्तों वैल्यूएशन ऑफ indian passport. अब ये जो हमारी indian passport की वैल्यूएशन होती है, ये global passport power ranking index इसे वैल्यूएट करता है कि रैंकिंग कहाँ है, ऊपर नीचे। अब ये डिफरेंट फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, इकोनॉमिक फैक्टर्स हो गया और भी जीडीपी हो गया, बहुत फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, उसी हिसाब से रैंकिंग ये बनाई जाती है। तो मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो में लाइव दिखा दूंगा कि क्या रैंकिंग है और कंपेयर करके भी आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो यहाँ पे अभी हम लोग का जो इंडिया का रैंक है 2020 में ये है पैंसठ, इसे हम लोग पावर रैंक कहते हैं। ये 65 रैंक करता है और ये चेंज होते हो रहता है, ज़रूरी नहीं है कि हर एक साल सेम रहे, ये चेंज होते रहता है। जैसे कि जापान, आज के दिन पे जापान टॉप नंबर पे है और पहले हुआ करता था जैसे यूएसए हुआ करता था, चाइना हुआ करता था। तो अगर एज ऑफ 2020 हम लोग देखेंगे तो यूएई टॉप वन पे आता है, यूएई रैंक वन पे आता है। तो यहाँ पे जैसे हम लोग कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं, visa countries, visa free countries है जो 26 कंट्रीज आप जा पाओगे, visa on arrival 44 countries and visa required 28 countries. Visa free मतलब आपको वीज़ा नहीं लेना पड़ेगा, आप ऐसे ही सिर्फ पासपोर्ट दिखाओगे आपको इमिग्रेशन में एंट्री मिल जाएगी। और वीज़ा ऑन अराइवल मतलब आपको वहाँ पे जाना पड़ेगा और आपको पासपोर्ट दिखाना पड़ेगा, आप किस कारण से आ रहे हो दिखाना पड़ेगा, वहाँ पे फिर वो लोग क्वेश्चनिंग करेंगे, उसके बाद आपको वीज़ा देंगे। ज़रूरी नहीं है कि वीज़ा ऑन अराइवल आपको मिल ही जाए, ऐसा भी हो सकता है आपको नहीं मिले आपको वापस आना पड़ेगा। और वीज़ा रिक्वायर्ड मतलब आपको पहले से ही वीज़ा लेना पड़ता है, ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है, वीज़ा इंटरव्यू के लिए जाना पड़ता है, जहाँ वीज़ा अप्रूवल होता है उसके बाद आपको टिकट्स विकेट लेना पड़ता है। तो यहाँ पे ये आज के डेट पे यूएई एज 2020 में यूएई नंबर वन पे आता है और क्योंकि इसकी जो पावर रैंक है वो वन है तो इसकी मोबिलिटी सर्विस भी बहुत ज़्यादा होती होगी। ज़्यादा कंट्रीज़ में वीज़ा फ्री एंट्री अलाउ होगा जो अगर यूएई के पीपल है उनके लिए। तो दोस्तों यहाँ हम अब देखते हैं, लाइव आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए अब कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको लेके चलते हैं। स्क्रीन पे आ चुके हैं। ये पासपोर्ट इंडेक्स का वेबसाइट है, यहाँ पे passport index dot O R G. तो यहाँ पे मैं कंपेयर किया हूँ, इंडिया को कंपेयर किया हूँ, चाइना को, जापान को, यूएई एंड यूएसए। अब इन लोग का आप जैसे मोबिलिटी स्कोर अगर देखिएगा, इंडिया का 70 है, चाइना 80, जापान 169, यूएई 178 और यूएसए का है 169। अब यहाँ पे आपको दिखा देगा इस वेबसाइट पे कौन से कंट्रीज में वीज़ा फ्री है, कहाँ पे वीज़ा लगता है, कहाँ पे ई वीज़ा लगता है, कहाँ पे वीज़ा ऑन अराइवल, जैसे यहाँ पे सब दिखा रहा है, ये डिफ्रेंशिएट करके दिखा दे रहा है। जैसे यहाँ पे आपको अल्बानिया में आपको इंडिया के इंडिया के जो सिटीजन है उनको वीज़ा रिक्वायर्ड लगते हैं, लेकिन ये सब जो कंट्रीज है इन लोगों को फ्री मिलता है। तो ये डिपेंड करता है, इकोनॉमी टू इकोनॉमी वेरी करता है। और फॉर एग्जाम्पल आप भूटान में अगर आ जाओ, इंडिया के लिए फ्री है, लेकिन इन सबके लिए आपको वीज़ा देना पड़ेगा। तो ये फिर इनके GDP and economy to vary करते रहता है। तो ये एक ऐसा वेबसाइट है जहाँ आप चेक कर पाओगे, सब पूरा details दिया हुआ है। आप यहाँ पे जैसे कंट्री देख रहे हो, यहाँ पूरा details दिया हुआ है। अब जैसे लास्ट कंट्री हम लोग देखते हैं जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे का visa on arrival for India है, चाइना के लिए ई वीज़ा और बाकी सबके लिए वीज़ा ऑन अराइवल। तो ऐसे वेरी करते रहता है। और ये देखिए अब जापान अभी नंबर टू पे है और यूएई जो है ये नंबर वन पे है। तो अगर नंबर वन पे है तो यहाँ पे देखिए मैक्सिमम जो वीज़ा फ्री कंट्रीज दिख रहा है यहाँ पे, ग्रीन ग्रीन ग्रीन, तो ऐसे वेरी करता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, कुछ थोड़ा सा नॉलेज आपको मिला होगा इस वीडियो के थ्रू। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों और जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया। अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।